जय हिंद दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे nda pune group c की जो वैकेंसी निकाली गई थी उसका syllabus क्या है, क्योंकि दोस्तों इससे संबंधित मैंने वीडियो बनाया था तो आप लोगों ने उसमें काफ़ी अच्छा प्यार दिया और काफ़ी अच्छे व्यू आए। फिर आप लोगों को काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर इसका syllabus बता दीजिए जिससे हम लोग इसकी तैयारी कर सकें और इसका एग्जाम क्वालिफाई करें। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी इसके syllabus से संबंधित, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बात करते हैं nda pune group c का syllabus क्या रहेगा इस साल एग्जाम में, ठीक है। तो दोस्तों टोटल एक सौ अट्ठानवे पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई थी और यह group c के सिविलियन पदों के लिए वैकेंसी थी। दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो वैकेंसी निकाली गई थी परमानेंट वैकेंसी थी और यह गवर्नमेंट वैकेंसी थी, ठीक है। ये सिविलियन की भर्ती है बट ये परमानेंट वैकेंसी है। और दोस्तों इस भर्ती से संबंधित मैं डिटेल वीडियो बनाया है जिसमें इस भर्ती की eligibility criteria, selection procedure, age या फिर इस भर्ती से जुड़ी अन्य जानकारी उसमें डिटेल बताया है। तो जिन लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग मेरे चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं और उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो एक बार जाकर उस वीडियो को आप लोग जरूर देख लेना, ठीक है। बात करें इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा। आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करें, ठीक है, आपका इसमें सभी पोस्ट के लिए सबसे पहले जो कॉमन है वो है रिटन टेस्ट, इसलिए इसमें आपका रिटन टेस्ट सबसे पहले होगा। उसके बाद दोस्तों जिन भी पोस्ट में ट्रेड टेस्ट होगा तो ट्रेड टेस्ट होगा, उसके बाद इसमें स्किल टेस्ट मांगा गया स्किल टेस्ट होगा, और शायद फायरमैन में फिजिकल टेस्ट के लिए बोला गया तो उसमें फिजिकल होगा, ठीक है। उसके बाद आपका ये तीसरा पड़ाव डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, चौथा आपका मेडिकल का होगा। उसके पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, चाहे इस भर्ती की रिटन परीक्षा हो, चाहे स्किल टेस्ट हो, चाहे ट्रेड टेस्ट हो, चाहे फिजिकल टेस्ट हो, चाहे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो या फिर मेडिकल हो, इन सभी चीज़ के लिए दोस्तों आपको पुणे जाना पड़ेगा, ठीक है। आप ऑल ओवर इंडिया में किसी भी राज्य के रहने वाले हों, ठीक है, इसमें सभी लोग तो अप्लाई कर सकते हैं, मगर इस भर्ती से जुड़ी हर एक प्रक्रिया के लिए आपको पुणे ही जाना पड़ेगा, ठीक है। और इसके साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखना, जब आपका एग्जाम होगा तो आप लोग कम से कम पुणे में तीन से चार दिन रुकने का इंतजाम करके जाएं, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे रुकने की व्यवस्था nda का जो एग्जाम सेंटर है वो नहीं देगा, आपको अपना रुकने का वहाँ पे व्यवस्था खुद करना पड़ेगा, क्योंकि पहले दिन वहाँ पे रिटर्न होगा, उसके बाद अगर आप क्लियर कर देंगे तो जो आगे के फेसेस होंगे, स्किल टेस्ट, फिजिकल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट, तो उसके उसमें कम से कम तीन से चार दिन लग जाएंगे, तो आपको उसमें खुद से सारा कुछ रुकने का प्रोसीजर करना पड़ेगा, ठीक है। इसमें nda आपको कुछ नहीं देगा। और दोस्तों जो टोटल सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि सौ नंबर के रहेंगे, उसमें आपको दो घंटे का समय मिलेगा और इसमें आपकी कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। आपका जो एग्जाम पेपर आएगा वो मल्टीपल टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मतलब बहुविकल्पी टाइप के इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें जीके जीएस के चालीस क्वेश्चन, रीजनिंग के बीस क्वेश्चन, मैथ के बीस क्वेश्चन और इंग्लिश के बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टोटल सौ क्वेश्चन। और दोस्तों आपका जो एग्जाम होगा ये टेंथ लेवल का एग्जाम होगा, ठीक है। टेंथ लेवल की जो दोस्तों आपकी जीके जीएस रहेगी, मैथ रहेगी, रीजनिंग रहेगी और इंग्लिश, ठीक है। इसी से संबंधित आपका क्वेश्चन पेपर आएगा, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। अब मैं आगे आपको बता देता हूँ इसमें सब्जेक्ट वाइज क्या टॉपिक है जिनकी आपको तैयारी करना है, ठीक है।
और जिससे आप लोग इसका पेपर आसानी से क्लियर कर सकें। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जीके जीएस की। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आपको करंट अफेयर तैयारी करनी है, चाहे वो नेशनल हो या फिर इंटरनेशनल। जो नेशनल और इंटरनेशनल जो करंट अफेयर चल रही है उसकी आपको तैयारी करना है। उसके बाद जो विज्ञान है, जो साइंस है, जिसके जीएस में क्वेश्चन रहते हैं, वो भी आपको अच्छे तरीके से पढ़ना है। अवार्ड और ऑनर्स, अभी क्या क्या पुरस्कार दिए जा रहे हैं, या फिर जैसे कि ऑस्कर अवार्ड हो गया, पुलित्जर पुरस्कार हो गया, या अर्जुन अवार्ड हो गया, ठीक है, या फिर जो भी देश और विदेश में जितने भी बड़े बड़े अवार्ड फंक्शंस होते हैं उसमें कौन किसको क्या मिला, इन सभी चीज़ों के बारे में अच्छी तरीके से पढ़ लिए। Indian state and union territories, भारतीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इंपॉर्टेंट डेट और डेज, महत्वपूर्ण दिन और तारीख, इनको भी आप याद कर लें। उसका पीपल इन न्यूज़, अभी करंट में ऐसे कौन कौन से व्यक्ति हैं जो ट्रेंडिंग चल रहे हैं, जैसे मोदी जी हो गए, ठीक है, उसके बाद जो बड़ी बड़ी हस्तियां जो अभी ट्रेंडिंग में जिनके बारे में चर्चा हो रही है, ठीक है। अब्रीविएशंस आप पढ़ लीजिए। और उसके बाद इंपॉर्टेंट स्कीम, जैसे कि परियोजनाएं हो गई, उनके बारे में आप पढ़ लीजिए। बुक्स और ऑथर, उनके लेखक और बुक के नाम पढ़ लीजिए आप लोग। स्पोर्ट, खेल से संबंधित क्वेश्चन वगैरह क्या चल रहे हैं, आईपीएल वगैरह हो गया, विश्व कप हो गया, अभी जो मेन और वुमेन के विश्व कप हुए उनसे संबंधित क्वेश्चन पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद संसद और आपका जो संविधान है उससे संबंधित क्वेश्चन जीके जीएस में पूछे जाएंगे। अब बात करते हैं मैथ की, तो दोस्तों इसमें एचसीएफ और एलसीएम, परसेंटेज, सिंप्लीफिकेशन और date and interpretation, ratio and proportional, profit and loss, time and work, time and distance, number series और simple and compounds, problems on age, average इत्यादि, ठीक है। इससे संबंधित क्वेश्चन आपके मैथ में पूछे जाएंगे। बात करें रीजनिंग में तो analogy, direction, blood and relation, clock and calendar, number series, alphabet series और arithmetic reasoning, non verbal series, number ranking, decision making, cubes and dice, mirror and images, figures and ETC, ठीक है। इससे संबंधित क्वेश्चन आपके रीजनिंग में पूछे जाएंगे। उसके बाद इंग्लिश में synonyms, tense, grammar, antonyms, verb, article, fill in the blanks, comprehension, vocabulary, idiom and phrase, adverb, unseen passage, error and correction और रीअरेंजमेंट, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसका syllabus रहेगा जिसकी आपको तैयारी करना है। अगर आप लोगों ने इस syllabus को अच्छी तरीके से पढ़ लिया तो I am damn sure that आप इसका एग्जाम 100% क्वालिफाई करेंगे। इसमें दोस्तों मेहनत आपको करना है, मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ गाइड कर सकता हूँ, ठीक है। अगर आप लोगों ने इसको सही तरीके से फॉलो किया तो मैं 100% श्योर कर सकता हूँ, कह सकता हूँ कि आप लोग इसका रिटन एग्जाम तो 100% निकाल लेंगे, ठीक है। और दोस्तों अगर आप लोग लोगों को ये सारा जो बोर्ड में लिखा है यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है तो इसके स्क्रीनशॉट में अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, तो वहाँ पे जाके आप लोग इनको एक बार देख लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप लोग उसको एक बार ज्वाइन कर लेना जिन लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। बाकी आप लोग पूरा देख लीजिए और इससे संबंधित कोई अगर आपको कोई डाउट हो तो आप लोग नीचे कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को कमेंट के जवाब देने के लिए। ठीक है, तो दोस्तों यह थी जानकारी nda Pune की जो group c की वैकेंसी निकाली गई है उसके syllabus से संबंधित, क्योंकि दोस्तों अभी ये बहुत लोग परेशान हो रहे हैं, इसका syllabus नहीं मिल पा रहा है। और दोस्तों मैंने आपको जो syllabus बताया है ये पिछले साल का जो पेपर था उससे संबंधित है, इस साल थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है मगर इसके एयर फेयर में ही रहेगा। ठीक है, तो आपको तैयारी करना है, मेहनत करना है और कहीं ना कहीं करके इसमें आपको एक सीट अपनी पक्की करना है। ठीक है, और इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो वैकेंसी है परमानेंट वैकेंसी है, अट्ठावन साल तक चलने वाली वैकेंसी है, अग्निवीर के तरीके से चार साल की वैकेंसी नहीं है। इसलिए दोस्तों आप लोगों के पास सुनहरा मौका है, पद तो कम है मगर मगर इसमें कंपटीशन कहीं ना कहीं ज़्यादा रहेगा, क्योंकि इसमें कहीं उन्होंने बोला है कि जितनी वैकेंसी है उनके दस गुना ही कैंडिडेट बुलाए जाएंगे रिटन टेस्ट के लिए, और उसमें जो क्वालिफाई करेंगे उसके चार गुना करीब कैंडिडेट बुलाए जाएंगे रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के लिए। ठीक है, तो कहीं ना कहीं कंपटीशन तो टफ है, उसके लिए आपको ज़बरदस्त तैयारी करनी पड़ेगी। तो आप लोग अपनी तैयारी में भी जुट जाए, क्योंकि अभी आपके पास दो, दो एक दो महीने का जो टाइम है, अपना तैयारी कर लें, उसके बाद मेहनत करेंगे तो फल आपको जरूर मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।